हेलो गाईज आप को इलिका में है इस प्लान यहां चन्स्रक्शन चनल पर तो गाईज आज आपके सामने ले कि आई हो एक नया प्लान जो प्लान है 40 feet by 40 feet का है and यह है not facing plan and यह है 3 ways के plan एक शांदर plan आप एक बढ़िया जगा है आपका ठीक है और जगा भी आप बांगलो टाइप का and भीला टाइप का कुछ कहना चाहते हो तो यह plan आपके लिए है ठीक है तो plan को first देख लो 3D plan कैसे लगा है तो 3D plan अच्छी लगी तो आप like करते है ना एक and चलिए हम देख लेते है हमारा जो main plan है 2D plan वो हम देख लेते है कैसा है वो plan ठीक है तो चलिए चलते है 2D plan पर तो गैस चले आए हम 2D plan पर तो देख लो first हम entry करते है जब यहासे हम entry करते है ठीक है तो यह entry time में हम समने परती है एक parking ठीक है जो parking देख सकते हो 15 feet 2 inch by 14 feet का है ओए parking ठीक है हम यह building में जो कुछ भी दिया है सब बढ़िया बढ़िया करके दिया है सब बढ़िया है सांदार है ठीक है अपका सांदार लगेगा ठीक है तो देन देख सकते हो हमारे पास यह main gate है and main gate का जो step है गर्द में जाने के लिए step दिया हुआ है ठीक है 3 step है यहापर ठीक से and यहापर जो gate है देख सकते हो यह gate है 8 feet का gate है ठीक है 8 feet का gate रख का है हम ठीक है जहापर design door लगेगा and यहाँ से entry करेंडे के बाद हमारे पास जो आएगा वो है drawing room ठीक है तो drawing room देख सकते हो 15 feet 11 inch by 13 feet 4 inch का drawing room है यहापर drawing room में एक window दिया गया है 6 feet का and यहापर आके हमारे पास आती है एक dining room ठीक है देख सकते हो एक dining room आती है जो है 10 feet 5 inch by 12 feet 5 inch बहुत बही असा आपका यहापर dining table बगरा सब कुछ लगा सकती हो देख सकते हो बहुत clear हम जगा दिया है ठीक है and सामने देख सकते हो kitchen दिया गया है north side पे वो kitchen है 10 feet 5 inch by 7 feet का है 10 feet 5 inch by 7 feet का है ठीक है बहुत बढ़िया kitchen है and यहापर देख सकते हो main bedroom अपका आपका जो main bedroom यहापर दिया गया है 12 feet by 14 feet का एक bedroom है जिसके साथ हो साथ एक sorry यहापर एक attached toilet दिया गया है ठीक है यहापर attached toilet है ठीक है जो attached toilet का जो size है ओ है 5 feet by 12 feet ठीक है 5 feet by 12 feet यह जो attached toilet का size है and यहाँ पर देख सकते common bathroom दिया गया है जो common bathroom है 12 feet by 7 feet 6 inch 12 feet by 7 feet 6 inch यह bathroom, common bathroom बहुत बढ़िया common bathroom ठीके and उसके साथो साथ हम दो bedroom देने की कोशिश किये है एक bedroom है इस कोने में जो है 12 feet by 11 feet 5 inch यह है south west corner में यह bedroom पढ़ेगा आपका south west corner में यह bedroom पढ़ेगा 12 feet by 11 feet 5 inch देख सकते हो 2 window दिया गया है यहाँ पर और यहाँ पर एक करके 2 window दिया गया है और यहाँ पर और एक bedroom दिया गया है जिसका size है 12 feet 6 inch by 11 feet 5 inch ठीके and इसके साथ साथ भी 2 window दिया गया है जो window 4 feet 4 feet करके करके है यह पर एक door दिया गया है यह door से जाके हमारे पास पड़ेगा एक बरंदा जो बरंदा की जो size है 5 feet by 11 feet 5 inch यह बरंदा की size है 5 feet by 11 feet 5 inch बरंद टाइप का है बट एक balcony type कर बुल सकते हो तो ground floor है तो हम बरंदा भी लिखा है यह use कर सकते हो तो यह video and यह plan आपको कैसा लागा यह मुझे comment में बाता ना और आपको कैसा plan चाहिए आपको कैसा जगा पर plan चाहिए मुझे बाता ना तो मैं कोशिश करूँगा मेरे जो design के experience है मैं कोशिश करूँगा आपको यह plan कर देने के लिए और plan आप बना ले के लिए मैं कोशिश करूँगा तो thank you so much मिलती हूँ अगली कई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जाई हिंद